एक मूवी आई थी bang Baang जिसमें Hrithik Roshan और कैटरीना कैफ थे। अब देखो यार, सस्ती बैंग बैंग इन लोगों ने बनाई है जिसका नाम रखा गया है Bang Baang. वैसे इसको बोला तो बैंग बैंग ही जाता है, बट हम इसको स्पेशल प्रायोरिटी देंगे, Bang Baang बोलेंगे। ये फालतू का एक घुसेड़ने का क्या मतलब था? तो इससे क्या दिखाना चाहते हो कि ये अलग मूवी है? देखो जो बैंग बैंग मूवी थी वो तो थी महंगी मूवी, अब इनको एक सस्ती मूवी बनानी थी तो इन्होंने Bang Baang बनाई। अब इनकी बैंग बैंग <laughs> Bang Baang जो भी Bang Baang है इस मूवी में जो इन्होंने कास्ट किया, अब वो ऑब्वियसली यार Hrithik Roshan तो आ नहीं सकते, तो इन्होंने क्या सोचा यार सस्ता Hrithik Roshan है तो उसके लिए जगह लिया mister Faisu, I mean mister Faisu जो भी है। मैं बस ये सोच रहा हूँ यार, इन जैसों को क्या सोच कर मूवी में ले लिया जाता है कि ये सोचते हैं कि ये टैलेंट है इनके अंदर यार, मतलब सच में ये तुम्हें लगता है कि इनके अंदर टैलेंट है और इतनी वाहियात सोच रखते हैं। और ऊपर से फिर इसके बाद जो कैटरीना कैफ की जगह एक सस्ती कैटरीना कैफ यहाँ पे ले गई है रियू रियू रिया रिया सिंह रिया सिंह और सॉरी Ruhi Singh. तो चलो अब इसकी स्टोरी के बारे में बात करते हैं। क्या मतलब अभी ट्रेलर रिलीज हुआ है और उसके पहले तुम मूवी की कहानी कैसे बता सकते हो? अरे ये Alt Balaji के ऊपर रिलीज होने वाली मूवी है, तो Alt Balaji जैसे ये जो प्लेटफॉर्म है, ओटीटी प्लेटफॉर्म है, ये भारत के सबसे घटिया और वाहियात प्लेटफॉर्म में से एक है। एक क्या सबसे टॉप यही है यार। इनके जो मेकर्स हैं इनके पास दिमाग नाम की चीज नहीं है। इनको लिटरली मैं इनके आगे दिमाग की बात भी कर रहा हूं, इन्होंने सिर्फ और सिर्फ अंग प्रदर्शन करने होते हैं या फिर एक से एक घटिया वाहियात मूवी या सीरीज चक्के लेके आनी होती है। ये बस उसी कर, ये काम करने में ही उस्ताद है। और जो मैंने ट्रेलर देखा तो एक बार इसके एक्सप्रेशन देखो यार। अबे यार वहां पे एक्टिंग करनी है, ये मूवी है, टिकटॉक की कोई वीडियो नहीं है जो पंद्रह सेकंड का तुमने वो मुजरा करना है यहाँ पे। देखो यार दुख मुझे इस चीज का है कि इस जैसी वाहियात घटिया मूवी को देखना तो पड़ेगा, देखना नहीं मतलब झेलना पड़ेगा, और वो भी कोई फ्री में नहीं है, ऑब्वियसली इसका सब्सक्रिप्शन लेकर रखा है। इतनी इतनी घटिया ओटीटी प्लेटफॉर्म पे मूवीज और सीरीज आ रही हैं, खासकर इंडिया का इतना घटिया कंटेंट वो प्रोवाइड कर रहे हैं। मैं तो हैरान हूं यार किन जैसी टीम को बिठा रखा होगा इन्होंने सेलेक्ट करने के लिए, और कैसे कैसे राइटर्स और कैसे कैसे डायरेक्टर और कैसे कैसे एक्टर कास्ट ले लेते हैं जिनको इवन एक्टिंग तक नहीं आती। टिकटॉक से उठे हुए पंद्रह सेकंड की वीडियो बनाने वाले, लिपसिंग करने वालों को एक्टिंग नहीं कहते हैं यार। मैंने वाहियात से वाहियात मूवी देखी है, लेकिन मैं ये कह सकता हूं कि मैंने घटिया वाहियात ट्रेलर पहली बार देखा है। कसम से इतना इरिटेटिंग ट्रेलर है इसका, देखकर मतलब उल्टी सी महसूस होगी जब आप इसको देखोगे। बट एक बात जो है, इसमें जो एक्टिंग की गई है मिस्टर फैतू के मिस्टर Faisu मिस्टर Faisu के द्वारा जो भी है, इसके द्वारा जो एक्टिंग की गई है, ये समझ लो कि एक नया वरुण धवन आ रहा है, या फिर वरुण धवन जो है उसको ये लगे कि हाँ यार मार्केट में कंपटीशन आ गया। मार्केट क्या मतलब मीडिया, मीडिया नहीं, मूवी के अंदर मूवी है ना, मूवी के अंदर कंपटीशन आ गया है। एक काम जो इनके मेकर्स ने किया, मतलब जो यूट्यूब पे इन्होंने वीडियो अपलोड की, बहुत अच्छा मुझे वो काम लगा, वो ये कि इन्होंने कमेंट सेक्शन ओपन कर दिया। अब ये अपनी औकात जान पाएंगे, इनकी जनता जो है, मतलब जो जनता इनकी औकात इनको बता देगी, असलियत इनको बता देगी। खासकर ये कमेंट पढ़ें तो यार मतलब पढ़ना चाहिए ना, वहां पर रियलिटी से जुड़े रहते हो कि तुम कहाँ स्टैंड करते हो। तो जब मैंने इसका ट्रेलर देखा तो मैंने इसके कमेंट सेक्शन को भी ऑब्वियसली यार इतने महान ट्रेलर के नीचे जो कमेंट आते हैं ना यार, जो उनको पढ़ने में मजा आता है वो तो अति अलग ही लेवल का होता है यार। तो उसमें से थोड़े बहुत मैंने, मतलब मैंने ज्यादा तो नहीं लिया, बहुत ज्यादा वल्गर भी थे, मैंने वो छोड़ दिए, एकदम साफ सुथरे से जो मैं आप लोगों को दिखा सकूं बस उतने ही लेके आया हूं, तो वो आपके सामने मैं डिस्कस कर लेता हूं, क्योंकि यार जनता की तो राय जाननी जरूरी है ना। तो ये है आर ई बी लॉग टेक जो भी हैं, ये कहते हैं R I P my eyes and ears. वाह, मतलब कान गए क्या भाई साहब के। नेक्स्ट ये है ऋषि, ऋषि पाटिल, ये कहते हैं अब ऋषि जो लड़का है लड़की जो भी है, अपकमिंग वरुण धवन। <laughs> सही है, सही है, सही है, भी ठीक है। ओके your next, ये लिखते हैं star kids over acting Faisu, Faisu एक तो इसका नाम नहीं बोला जा रहा है, फैथू जो भी है, what is acting, मतलब सही बात है ना यार, मतलब टिकटॉक वाले बंदे को 15 सेकंड के अलावा और ज्यादा एक्ट नहीं करना आता, उसको लगता है कि यार बस 15 सेकंड ही एक्ट कर रहे हैं, बाद में अपने असली रूप में आ जाते हैं वो। नार्या 626, ये भी जो भी है फीमेल या मेल I don't know, ये कहते हैं भाई when dad gives you 1000 rupees for business but you end up with directing a movie, मतलब हजार रुपए की <laughs> सही है भाई, ये भी सही है। डेंजर खिलाड़ी लिखते हैं my eyes found corona positive, okay मतलब अब क्या इसका इलाज है कुछ। Okay Chhaya Chandran, Chhaya Chandran, hey hi hi, what did I just watch, over acting, अब आंख धोना पड़ेगा डिटॉल से। आगे ये क्या है, टट्टी। <laughs> अंकित राजभर, मतलब ये I think मैंने उनका नाम सही से लिया हूं, ये लिखते हैं bird flu wants to know your location, मतलब लोकेशन उनको क्यों चाहिए भाई, मतलब बर्ड फ्लू उनका लोकेशन क्यों जानना चाहेगी। दिव्याम लिखते हैं their biggest mistake is that they didn't close the comment section. देखो यार भाई ये वाली जो चीज है मैं तुम्हारे साथ डिसएग्री करता हूँ यार, ये इन्होंने जो ओपन किया है काफी अच्छी बात है, क्रिटिसिज्म लेना चाहिए, बट मतलब वो पढ़ें तो उस चीज को I hope so उसके मेकर जो पढ़ रहे होंगे, मतलब मुझे, मुझे सो, सोचो यार कोई उनको बिठा रखा हो, उनकी कोई टीम का वहां पे बंदा बिठा रखा है कि जाके कमेंट कमेंट देखो यार कैसे लोग तारीफ कर रहे हैं, <laughs> तो मतलब कैसा फील हो रहा होगा उनको ये पढ़कर कि ऐसी ऐसी चीजें उनके बारे में लिखा है। ये तो यार मैं सच कह रहा हूँ, मैंने बिल्कुल ही नॉर्मल से कमेंट चके, मैंने कोई हाई फाई भी थे वहां पर, मैंने वो नहीं चके, मतलब कि वीडियो में दिखाने हो तो साफ सुथरे थोड़े बहुत ठीक लगते हैं, तो इतने भी इससे भी ज्यादा भयंकर कमेंट थे, तो सोचो जब वो पढ़ रहे होंगे तो उनके ऊपर क्या बीत रही होगी। खैर खैर छोड़ो यार इस चीज को। तो मिस्टर फैथू, मिस्टर फैथू, मिस्टर Faisu, फैथू, फै, जो भी है यार ये, तो इसके अंदर का जो टिकटॉक का जो इंसान है वो मरा थोड़ा ना, वो जिंदा है, वो उछाल उछाल कर रहा है, मतलब अपने अंदर उछाल ला रहा है, कह रहा है कि यार मुझे भी बाहर आना है, मुझे भी बाहर आना है। तो एट the and, इस ट्रेलर के एंड होते होते मिस्टर फैथू इस इंसान का टिकटॉक वो है वो बाहर आ जाता है।
बंद कर यार, बंद कर, बंद कर, बंद कर।